Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 327 पर आ जाइए UPPCS के लिए। फोकस करेंगे इसमें हम Art and Culture के प्रश्नों पर, ठीक है, कला और संस्कृति। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 327 तक पहुँच सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है। 2 से 3 सेकंड का टाइम मिलेगा, अपना भी सोचना कि आंसर क्या होगा। तो प्रश्न क्रमांक संख्या 1 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। 3 स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। कलरीपयट्टू भारत की सबसे प्राचीन या पुरानी युद्ध कला है। इसका संबंध तमिलनाडु से है और कलरी में नकली द्वंद्व युद्ध, सशस्त्र और निःसशस्त्र संघर्ष तथा शारीरिक अभ्यास शामिल है। बताइए, कलरीपयट्टू भारत की सबसे पुरानी युद्ध कला है, करेक्ट है। इसका संबंध केरल से है, ठीक है, तमिलनाडु से नहीं है, गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। 2 को एलिमिनेट करिए तो 2 कटेंगे 50%। कलरी में नकली द्वंद्व युद्ध, सशस्त्र और निःसशस्त्र तथा शारीरिक अभ्यास शामिल है। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल 1 और 3। तो देखिए, कलरी भारत की सबसे पुरानी युद्ध कला है। इसका संबंध केरल से है। कलरी का अर्थ है ऐसा, एक ऐसा विद्यालय जहां युद्ध कला का अभ्यास किया जाता है। इसमें नकली द्वंद्व युद्ध, सशस्त्र तथा निःसशस्त्र संघर्ष और शारीरिक अभ्यास शामिल है। इस कला का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है इसकी युद्ध शैली। विद्युत जामवाल बॉलीवुड अभिनेता जो हैं वो, वो माहिर हैं कलरीपयट्टू में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। 2 स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट है। गतका पंजाब की एक युद्ध कला है। इसमें लकड़ी के डंडों का कौशलपूर्ण उपयोग देखने को मिलता है, लेकिन हथियारों का नहीं। पहला करेक्ट है, दूसरा गलत है। देखिए, इसमें हथियारों से भी लड़ते हैं, देखा होगा आपने। अगर नियरेस्ट आपके गुरुद्वारा होगा तो गुरु नानक जयंती हो गई, गुरु गोबिंद सिंह की जयंती हो गई, तो गतका का अभ्यास करते हैं आसपास। तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला करेक्ट है। तो गतका पंजाब की एक युद्ध कला है, ठीक है। इसमें जो है हथियारों का कौशलपूर्ण उपयोग देखने को मिलता है। इसमें तलवारें भी होती हैं, पहली प्रैक्टिस डंडे से भी की जाती है। युद्ध कला है। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। निम्नलिखित पर विचार करना है, युद्ध कला और राज्य। थोडा के सामने हिमाचल प्रदेश लिखा, मर्दानी खेल के सामने पंजाब एवं बंगाल के गांव, लाठी के सामने महाराष्ट्र। बताइए कौन सा सम्मिलित है। देखिए, थोडा युद्ध कला जो है वो हिमाचल प्रदेश से संबंधित है, करेक्ट है। जो मर्दानी खेल है वो महाराष्ट्र का है और जो लाठी, ठीक है, पंजाब में और बंगाल के गांव में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल एक ही सुमेलित है, 2 3 को एलिमिनेट कर दीजिए, पूरा आंसर मिल सकता था।
तो थोड़ा युद्ध कला का संबंध है हिमाचल प्रदेश से, हिमाचल प्रदेश की संस्कृति से है। इसमें खिलाड़ी खिलाड़ी के धनुर्विद्या कौशल का परीक्षण किया जाता है और इसमें जो है पशिश तथा साथिस दो जल, दो दल जुड़े होते हैं जिन्हें महाभारत के पांडवों तथा कौरवों का वंशज माना जाता है। मर्दानी खेल जो है वो महाराष्ट्र का पारंपरिक सशस्त्र मार्शल आर्ट है। इसमें भारतीय पाटा पाटा मतलब तलवार और बिटा मतलब डोरीदार बर्छी के उपयोग के लिए जाना जाता है। लाठी की बात करें तो लाठी देश का प्राचीन युद्ध कला है, ठीक है। ये आपको मिलेगा पंजाब में देखने को और बंगाल के गांव में प्रचलित है। सबसे लोकप्रिय युद्ध कला के रूप में जो है इसे जाना जाता है। थांगटा युद्ध कला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। थांगटा मणिपुर से संबंधित एक सशस्त्र युद्ध कला है। अंग्रेजों द्वारा इसे जो है उस समय प्रतिबंधित कर दिया गया था। मणिपुर की है थांगटा है, तमिलनाडु की है? मणिपुर की है, करेक्ट है। तम अंग्रेजों ने इसको जो है थांगटा के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था ब्रिटिश काल में। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। थांगटा का संबंध मणिपुर से ही है, मणिपुर के मेहती समुदाय से है, ठीक है। और युद्ध कला है थांगटा, मणिपुर के मेहती समुदाय की। थांगटा का जो इतिहास है वो सत्रहवीं शताब्दी में मिलता है, जब मणिपुरी राजाओं द्वारा अंग्रेजों से लड़ने के लिए इसका सफलतापूर्वक उपयोग किया जाता था। कालांतर में अंग्रेजों ने जो है इसे अपने लिए खतरा मानते हुए इस पर प्रतिबंध लगा दिया था उन्होंने। थांग का यहाँ पर अर्थ है तलवार और टाका मतलब क्या है, भाले से है। इस प्रकार तलवार तथा भाला इस युद्ध के प्रमुख तत्व हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। स्तूप, चैत्य और विहार। स्तूप, चैत्य और विहार बौद्ध तथा जैन मठों से संबंधित है, लेकिन अधिकांशतः ये बौद्ध धर्म से जुड़े हैं। तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में निर्मित एक महत्वपूर्ण स्तूप बैराट निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? बैराट का संबंध किससे है? उत्तर प्रदेश से नहीं है, बिहार से नहीं है, राजस्थान से है। ए तो बैराट जो है राजस्थान का एक विशाल एवं भव्य टीले वाला स्तूप है। इसके चारों ओर परिक्रमा पथ है जो इसकी शोभा को और भी बढ़ाता है। राजस्थान का है विशाल और भव्य टीले वाला स्तूप। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे तो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। सैंधव सभ्यता यानी सिंधु घाटी की सभ्यता यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन, या इसको बोल सकते हैं हम हड़प्पा सभ्यता। तो सैंधव सभ्यता में ऊन एवं सूत एवं ऊन दोनों का ज्ञान नहीं था। सैंधव सभ्यता से प्राप्त साक्ष्यों से यह तथ्य उभर कर सामने आया है कि ये लोग कताई का काम नहीं जानते थे।
देखिए दोनों के दोनों ब्लंडर मिस्टेक है, ठीक है, डी है इसका आंसर, कोई भी नहीं। सैंधव सभ्यता में सूत और ऊन, ठीक है, साक्ष्य मिले हैं कि इनका ज्ञान था दोनों को। और ये जो लोग हैं सैंधव सभ्यता के लोग या इंडस वैली सिविलाइजेशन वाले लोग, ये कताई का काम जानते थे। तो सिंधु सभ्यता के घरों से बड़ी संख्या में तंतुओं और तंतु के छल्ले प्राप्त हुए हैं। सैंधव सभ्यता में सूत एवं ऊन दोनों की कताई जो है वो आम बात थी, आम बात थी, यानी अच्छी तरह से जानते थे। तो पहला वाला गलत है। सैंधव सभ्यता से प्राप्त साक्ष्यों से यह तथ्य उभर कर सामने आया कि अमीर हो या गरीब दोनों ही कताई के कार्य में संलग्न थे। तो दूसरा वाला भी गलत। भारतीय इतिहास के छठी शताब्दी ईसा पूर्व कालखंड में श्रमण परंपरा के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन से शामिल थे? श्रमण परंपरा प्रचलित थी बौद्धों में भी और जैनों में भी, तो बौद्ध जैन दोनों हो जाएगा, सी इसका आंसर। तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन एवं बौद्ध धर्म के रूप में धार्मिक और सामाजिक आंदोलनों की शुरुआत हुई, जिसे श्रमण परंपरा के नाम से जाना गया। देखिए श्रमण का तात्पर्य क्या है? बौद्ध भिक्षुओं से है जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते थे। ऐपण चित्रकला है, ऐपण चित्रकला के संदर्भ में तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर। ऐपण चित्रकला की शुरुआत महाराष्ट्र से हुई और इसे राजस्थान में मेहरना तथा गुजरात में सतिया नाम से जाना जाता है। और ऐपण में लाल मिट्टी तथा गेरू का प्रयोग जो है वो किया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा सही है बताइए, एक ही बार काफ़ी है। ऐपण देखिए अगर इस तरह का स्टेटमेंट यूपी PCS में पूछा जाता है, यूपीएससी में पूछा जाता है, तो ये जो है ना कि राजस्थान में इसको मेहरना, गुजरात में इसको सतिया के नाम से जाना जाता है, इसको कभी गलत नहीं करेगा एग्जामिनर, ठीक है। यहाँ उल्टा फुल्टा कर सकता है वो, क्योंकि ये बहुत डीप हो जाता है। करेक्ट है ये। ऐपण चित्रकला का संबंध महाराष्ट्र से ही है, ठीक है। तीनों के तीनों करेक्ट हैं। तो फिलहाल इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, one two three. तो ऐपण परंपरा, ऐपण परंपरा की शुरुआत जो है महाराष्ट्र से हुई और इस कला को राजस्थान में मांडवा या मेहरना, बंगाल में अल्पना, गुजरात में सतिया, महाराष्ट्र में रंगोली और बिहार में, राजस्थान में इसको मांडवा या मेहरना और रंगोली महाराष्ट्र में, बिहार में इसको अरिपन, उड़ीसा में अल्पना, बंगाल उड़ीसा दोनों में अल्पना, दक्षिण भारत में कोलम, आंध्र प्रदेश में इसको भुग्गल, मध्य प्रदेश में इसको चौकपूर्णा और उत्तर प्रदेश में इसको साझी के नाम से जाना जाता है ऐपण परंपरा को, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। तमाशा चित्रकला का संबंध निम्नलिखित में से किस चित्रकला शैली से है? यूपीएससी प्रश्न कर चुकी है। तमाशा चित्रकला का संबंध किस चित्रकला शैली से है? राजस्थानी शैली से नहीं है, किशनगढ़ शैली से नहीं है, बूंदी शैली से नहीं है, मेवाड़ शैली से है। बी है इसका आंसर। तो तमाशा चित्रकला का जो संबंध है वो मेवाड़ शैली से है, जिसमें अभूतपूर्व विस्तार के साथ दरबार की औपचारिकता को दर्शाया गया है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। एक तरफ है चित्रकला की शैली और दूसरी तरफ है उससे संबंधित राज्य। डोगरी चित्रकला की शैली, बूंदी चित्रकला की शैली। डोगरी चित्रकला की शैली राजस्थान से, बूंदी चित्रकला की शैली जम्मू कश्मीर से। बताइए उपरोक्त में से कौन से सही सम्मिलित हैं? चित्रकला की जो डोगरी शैली है वो जम्मू कश्मीर लद्दाख से संबंधित है, जो बूंदी शैली है वो राजस्थान से है। दोनों के दोनों गलत सम्मिलित हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ना तो एक ना ही दो, डी। तो डोगरी चित्रकला का संबंध है उत्तरी भारत से, विशेषकर जम्मू से लेकर अल्मोड़ा तक, ठीक है। इसमें 22 रियासतों के दरबारों की चित्रकलाएं सम्मिलित थीं। इस शैली के दो महान चित्रकार थे। कौन-कौन थे वो? नैनसुख तथा मनु मनकू। नैनसुख तथा मनकू। बूंदी चित्रकला के बारे में बात करें तो बूंदी चित्रकला का संबंध राजस्थान की दो जुड़वा रियासतों बूंदी तथा कोटा से है, जिन्हें संयुक्त रूप से हड़ौती के रूप में जाना जाता था। अठारहवीं सदी में बूंदी के राजा कृष्ण भक्त थे, ठीक है। उनकी भक्ति ने चित्रकला के विकास में अहम भूमिका निभाई और इसमें स्थानीय वनस्पति के चित्र विस्तृत हैं। इनमें जो है आकाश का रंग अलग-अलग रंगों में रंगा गया है और अधिकांशतः आकाश में एक लाल रिबन दर्शाया जाता है, ठीक है। तो डोगरी चित्रकला हो गई। जम्मू कश्मीर, जम्मू से लेकर अल्मोड़ा तक। अल्मोड़ा कहाँ है? उत्तराखंड में। दो प्रसिद्ध इसके चित्रकार नैनसुख और मनकू। और बूंदी चित्रकला राजस्थान, बूंदी और कोटा से, ठीक है, हड़ौती के रूप में इसको जाना जाता था। तो दस प्रश्न ऐड किए गए थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद। हर दिन प्रैक्टिस करते रहें, सी सेट भी पढ़ते रहें।